Assalamualaikum class, how are you? I hope you all are fine. Class 2, आज हम लोग SST परेंगे, आप सब अपनी अपनी बुक्स ओपन करें, SST के जल्दी से, आज हम लोग lesson no. 6 कर स्टार्ट करेंगे, इसका topic क्या है? Our Rights and Responsibilities का मतलब क्या है? कसी बच्चे को पता है? मैं आपको पताती हूँ, इसका मतलब है हमारे हकूप और जिम्मेदारियां. Rights हकूप को कहते हैं, हकूप हक की जमाउती ठीक है, हमारे हक जो देना, उन्हें हकूप कहा जाता है. और Responsibilities हमारी जम्मेदारियां. इसकी रिटिंग स्टार्ट करेंगे, सारे लेसन में हम लोग हमारे हकूप और जम्मेदारियों के मिवारे में ही पढ़ेंगे. Every child is a gift of Allah. हर बच्चा जो है, अल्दाला की तरफ से तौफ़ा है. Be it a boy or girl, वो एक लड़का हो या लड़की हो. ठीक है, एक लड़का और लड़की हर बच्चा मतलब जो है, वो अल्दाला की तरफ से गिफ्ट है, तौफ़ा है. All children have the right to food, clothing and a safe place to live. हर बच्चे को हाक है कि उसे खाना, कपड़े और रहने के लिए महफूस जगा मिले. ठीक है, यह हर बच्चे का हाक है. They have the right to go to school and get good health care. यह हर बच्चे का हाक है कि वो स्कूल जाए और उसे एक अच्छा health care मिले, अच्छा सहत, सहत के लिए ना अच्छी चीज़े मिले ठीक है, treatment उने अच्छा मिले. They have the right to be loved and cared for by their parents. हर बच्चे का हाक है कि उसे अपने माबाप याने के वालदेन से प्यार मिले. They also have the right to fun and play. उनका यह भी हाक है कि वो खेलें और मजा करें, ठीक है, fun करें. अभी यह हमें knowledge corner में क्या दिया गए? यह इमाम भुहारी की यह हदीस है, Each one of you is a guardian and is responsible for what he is interested with. हमें से हर एक वली आहद है और उसके वो जिसके साथ रह रह रहा है, उसकी responsibility है, वो उसके support है कि उसकी जिम्मेदारियों को पूरा करें, यानि के आप लोग अपने माबाबा यानि के वालदयान के साथ रह रहे हैं न, ये वालदयान के जो जिम्मेदारियों वो आपके हक है, यानि के जो आपके हक है वो उनके वालदयान, आपके वालदयान को वो पूरे करने चाहिए, जिम्मेदारियों. चलें, आप हम इसकी reading करते हैं, आप लोग मेरे साथ पढ़ेंगे सब बचे Every child is a gift of Allah We are a boy or girl All children have the right to food, clothing and a safe place to live They have the right to go to school and get good health care They have the right to be loved and cared for by their parents They also have the right to fun and play Okay, बच्चों, आप लोगों ने ये रीडिंग करनी है आज बाकी हम लोग नेस्ट लेक्चर में पढ़ेंगे अपना बहुत सारा ह्याल रखियेगा Okay, Allah, peace!